बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप चैट जीपीटी यूज़ कर रहे होंगे या आपने कोई ऐसा टूल यूज़ किया होगा कि आप एक प्रॉम्प्ट लिखते हैं या एक टेक्स्ट लिखते हैं और आपके सामने तस्वीर बन के आ जाती है, या आपने कुछ ऐसा यूज़ किया होगा कि आप अपना डेटा देते हैं और AI जो है सब कुछ एनालाइज करके दे देती है, या आपने ये देखा होगा कि डीप फेक का आजकल दौर दौरा है कि लोगों ने तस्वीरें बनवाई भी नहीं होती लेकिन एडिटिंग के अंदर वो AI के थ्रू उसको एडिट कर रहे हैं, या आपने ये भी देखा होगा कि फेक वीडियोज़ जो है वो लॉन्च हो रही हैं। इस तरह के बहुत ज़्यादा कुछ आज के दौर में हो रहा है और वो AI के थ्रू हो रहा है। AI means artificialintelligence, और artificial intelligence के अंदर जो मेन चीज़ है वो है generative ai, जिसके थ्रू ये सारा कुछ हो रहा है। This is something kind of machine learning, लेकिन ये बेसिकली चीज़ों को जनरेट करने में, न्यू कंटेंट बनाने में मददगार साबित होती है। अब generative ai और सिंपल AI में फ़र्क यही है कि generative ai के अंदर आप मॉडल को पहले ट्रेन करते हैं, एक डेटा के ऊपर ट्रेन करने के बाद आप उसी मॉडल से कुछ नया बनाते हैं, ठीक है, कुछ नया बनाते हैं उसी मॉडल से। जो बेसिक Machine Learning या AI होती है वो उन्हीं ट्रेंड्स और पैटर्न्स की बेस पे कुछ प्रोड्यूस करती है या प्रेडिक्ट करती है इन फ्यूचर, लेकिन जो आपके पास generative ai होती है ये आपको कुछ नया बना के देती है। और इसने दुनिया में इस वक्त तहलका मचा के रखा हुआ है। चैट जीपीटी आपको पता है, ChatGPT is one one of the form of generative AI। आपके पास डाली टू है, डाली है, अल्फा फोर जो है वो प्रोटीन की स्ट्रक्चर्स के लिए। And then there are many tools जो आपको नया कंटेंट भी लिख के देते हैं, एनएलपी के अंदर भी, इमेजेस के अंदर भी, वीडियो के अंदर भी, ऑडियो के अंदर भी, और भी बहुत कुछ इससे हो रहा है। आज हम इसी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। मैं अपनी स्लाइड्स पे आपको लेके चलता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि generative ai जो है वो आज का हमारा टॉपिक है। मेरा नाम है doctor Mohammad Ammar Tufail and I am talking all the way from Germany इस वक्त, और आप हमारी वेबसाइट पे हमारे कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं W W W dot codanics dot com के ऊपर। Welcome everyone to generative AI। अब देखते हैं generative ai होती क्या है। Generative AI refers to a subset of artificial intelligence. ये artificial intelligence ही है लेकिन उसका भी फर्दर एक सबसेट है that can generate new content, जो मैंने आपको पहले भी बताया, जिसमें टेक्स्ट भी हो सकता है, इमेजेस भी हो सकती हैं, वीडियोस भी हो सकती हैं एंड म्यूजिक भी हो सकता है। अब आप अभी तक सोच रहे होंगे कि हमने तो अभी तक सिर्फ टेक्स्ट ही बनाया या इमेजेस बनाई हैं। भाईजान म्यूजिक भी बन रहा है generative ai के थ्रू। अगर आपको नहीं पता तो कैप्शंस एक आपके पास मोबाइल ऐप है, आप अपनी वीडियो डालते हैं और डिफरेंट जॉनरा जो है म्यूज़िक के सेलेक्ट करते हैं, वो ऑटोमेटिकली म्यूज़िक क्रिएट करके कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक आपकी वीडियो पे लगा देता है। So this is all being done with AI। अब आगे चलते हैं, वीडियोस भी बनती हैं। हाइजन टू एक सॉफ्टवेयर है जिसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे इन फ्यूचर, और उससे वीडियो भी बनती है। तो ना सिर्फ टेक्स्ट, ना सिर्फ इमेजेस, वीडियोस और म्यूजिक के अलावा there are many things which are being done.
और ये सिमिलर तो होता है but not identical to the content it has been trained on. यानी कि अगर डेटा टेक्स्ट पे ट्रेन हुआ है तो टेक्स्ट ही आप प्रोड्यूस करेंगे, लेकिन बिल्कुल एग्जैक्टली वही डेटा नहीं होगा जो पहले ट्रेनिंग में मौजूद है। यानी कि वो लोग जो प्लेजरिज्म के लिए परेशान हैं कि भाई हम AI यूज़ करेंगे तो प्लेजरिज्म तो नहीं डिटेक्ट हो जाएगा, भाई नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये मॉडल्स कुछ नया लिख रहे हैं। अब वो आपने देखना है कि क्या उसके अंदर, उस नए टेक्स्ट लिखे हुए के अंदर AI का झलक तो नहीं नज़र आ रही। अगर वो झलक नज़र आ रही है तो वो उनको सस्पिशियस, अ, टेक्स्ट लगेगा और वो उसकी बेस पे AI डिटेक्टर के टूल्स जो हैं यूज़ करेंगे। सो फॉर now आप अपने माइंड में एक बात बिठा लें, अगर कोई कंटेंट लिख रहे हैं या कुछ भी आप लिख रहे हैं, you can create with AI, लेकिन उसको थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ किया करें ताकि वो रियल लगे, ठीक है। सो इसके इर्द गिर्द आपने घूमना होता है। बहरहाल these model learns the underlying patterns, structures and features of the training data, allowing them to produce novel creations. Novel का मतलब होता है which has never been done before, ठीक है। जो ट्रेनिंग के डेटा के ऊपर जो चीज़ बन गई है वो दोबारा जब आप कोई नई चीज़ बनाएंगे generative ai मॉडल के, नोवल क्रिएशन होगी। इसमें आप प्रॉम्प्ट्स का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। प्रॉम्प्ट क्या है? एक टेक्स्ट है जो आप लिखते हैं और उससे न्यू चीज़ें बनती हैं, ठीक है। उस प्रॉम्प्ट के थ्रू सेंटर में मशीन लर्निंग मॉडल का, अ, जो है वो सारा कुछ चलता है एंड एट द एंड आपके पास न्यू चीज़ें बनती हैं। अब अगर generative ai की बात करें तो ये कब, कैसे, कहाँ से स्टार्ट हुई और किस तरीके से ये सारा का सारा काम हो रहा है, उस पर हम गुफ्तगू करते हैं। Generative ai का एवोल्यूशन ये है कि जनाब ये एडवांस टेक्नोलॉजी है, रिलेटिवली न्यू generative ai, लेकिन इसकी डीप रूट्स जो जाती हैं वो 1932 में जाती हैं, ठीक है। जब मश-, मैकेनिकल ब्रेन बनाया गया था, न्यूरल नेटवर्क, जिसकी मैंने हिस्ट्री आपको पहले भी बताई है, ठीक है। फिर आप 1957 में देखें, हमारे पास एक grammatical rules and parsing and generating natural language sentences 1997 के अंदर नॉम चॉम्स्की ने सिंथेटिक स्ट्रक्चर्स बनाई थी, अ, syntactic, uh, syntactic structure, not synthetic, syntactic structures बनाई थी, जिसके थ्रू आप टेक्स्ट को प्रेडिक्ट भी कर सकते हैं और टेक्स्ट को आप जनरेट भी कर सकते हैं। फिर 1966 के अंदर बेसिकली जोसेफ, अ, वाइजनबाउम, ये एक साइंटिस्ट थे, एमआईटी के प्रोफेसर थे, जिन्होंने चैटबॉट बनाया था कॉल्ड एलाइजा, जो स्टिमुलेट करता था कन्वर्सेशन विद अ साइकोथेरेपिस्ट, ठीक है। सो 1966 में बेसिकली आपका generative ai का पहला चैटबॉट जो है वो बना था, जो कन्वर्सेशन जनरेट करता था। फिर 1968 के अंदर आपके पास एक, एक अरादा थ्योरी आई थी। फिर 1980 में कुछ एडवांसमेंट आई, 1985 में कुछ एडवांसमेंट आई, फिर 1986 के अंदर, देन 1989 के अंदर न्यूरल नेटवर्क की हाई डायमेंशन बनी थी। फिर आपके पास 2000 के अंदर यूनिवर्सिटी ऑफ मॉन्ट्रियल रिसर्च ने एक पब्लिश किया था एक article, a neural probabilistic language model, ठीक है। वहां से आपका नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग का दौर दौरा स्टार्ट हो गया था और generative ai का काम स्टार्ट हो गया था।
2006 के अंदर डेटा साइंटिस्ट एक थे फेई फेई ली, जिन्होंने क्या किया था, इमेज नेट का डेटाबेस बनाया था 2006 के अंदर, जो एक प्री ट्रेंड मॉडल है उसका डेटाबेस बनाया, which provides the foundation for visual object recognition, ठीक है। फिर 2011 में एप्पल ने सीरी को लॉन्च किया, जो आपको पता है कि इमेज रिकग्निशन के टूल्स के लिए यूज़ होती है। और 2012 में एलेक्स, एलेक्स ने डिज़ाइन किया था एलेक्स नेट, जो सी एन एन के आर्किटेक्चर के लिए यूज़ होता था। जो कल की आपको असाइनमेंट दी थी इमेज नेट और एलेक्स नेट की बात, वो 2006 और 2012 में इंट्रोड्यूस की गई थी, जिसकी वजह से generative ai और प्री ट्रेन मॉडल का दौर दौरा स्टार्ट हुआ था। अगर इससे आगे चलें तो 2013 के अंदर गूगल के एक रिसर्चर थे थॉमस माइकलोव, उन्होंने क्या किया था, उनकी टीम ने वर्ड टू वेक्टर आइडेंटिफाई करने के लिए semantic relationship between words automatically find करने के लिए उन्होंने एक नेटवर्क बनाया था। फिर 2014 के अंदर गैन्स बने। गैन्स क्या होते हैं? जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क्स, जो generative ai के अंदर यूज़ होते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। 2015 के अंदर डीप अनसुपरवाइज लर्निंग के साथ नॉन इक्विलिब्रियम थर्मोडायनामिक्स के अंदर एक दौर आया, जिसके थ्रू क्या हुआ, आप एक इमेज के अंदर डिफरेंट किस्म की रिवर्स इंजीनियरिंग करके उसको नॉइज़, अ, जो है वो इमेज के अंदर ऐड कर लेते थे और इमेज को एज ए नॉइज़ आप सेव कर लेते थे। नॉइज़ क्या होता है, आप इमेज को बहुत ज़्यादा बारीक बीनियों में छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ लेते हैं and then you can create a new image from that. और इसी तरीके से 2017 के अंदर अगेन गूगल ने अटेंशन मैकेनिज्म को लॉन्च किया, जो ट्रांसफॉर्मर्स जो हैं वो लॉन्च किए गए 2017 के अंदर, विच इज़ रियली न्यू। आज से 7 साल पहले ट्रांसफॉर्मर्स लॉन्च किए गए। फिर 2018 के अंदर गूगल रिसर्च ने बर्ट का मॉडल जो है वो बनाया और इसके इतना ज़्यादा डेटा को ट्रेन किया बर्ट के मॉडल के ऊपर। फिर डीप माइंड आया, गूगल का ओपन AI ने जो जनरेटिव जीपीटी जो है उसे लॉन्च किया। 2021 के अंदर डाली 2 आया, डाली आया, एंड then 2022 के अंदर आपके पास चैट जीपीटी और बाकी टेक्निक्स जो हैं वो आ रही हैं। तो अगर आप गौर करें 2015 से ऑनवर्ड बहुत ज़्यादा इनकलाबी सरगर्मियाँ आना स्टार्ट हो गई इन नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, और अब आप देख सकते हैं कि कंप्यूटर विजन और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के अंदर अच्छा खासा एक निज़ाम आया हुआ है, which is actually heavily influencing generative AI. Generative AI क्या है? ये न्यूरल नेटवर्क की ही एक टाइप है, लेकिन ये ट्रेन होने के बाद एक न्यू कंटेंट आपको देती है, ठीक है। और बहुत प्री ट्रेंड मॉडल इसी की बेस पे चलते हैं। मिसाल के तौर पे जितना भी आपका टेक्स्ट की फॉर्म में लिखा हुआ डेटा है इस वक्त, वो सारे के सारा गूगल के पास है या ओपन AI ने वो ओपन सोर्स डेटा लिया, वो जितना भी डेटा था वो 3 ट्रिलियन पैरामीटर्स भी लोग कहते हैं और इससे ज़्यादा भी कहते हैं, I don't have the exact number, लेकिन उन्होंने वो डेटा पकड़ा, उस पर मॉडल ट्रेन किया, उस मॉडल के लिए अच्छा खासा रिसोर्सेज उन्होंने सर्व किया, अपना मॉडल फाइनल कर लिया जिसको जीपीटी 3.5 का नाम दिया, और उन्होंने जब कोविड ख़त्म हुआ उसके फ़ौरन बाद ही जीपीटी को लॉन्च कर दिया। जैसे ही जीपीटी लॉन्च हुआ दुनिया में एक नया इनकलाब आ गया कि भाईजान एक चैटबॉट आया, नाम लिखें कुछ भी लिखें वो सब कुछ आपको बना के दे रहा है। अभी पीछे बिहाइंड the scene वो अपने मॉडल को अपडेट भी कर रहे थे। ये 2021 तक ट्रेन था, फिर इस, इन्होंने इसमें और डेटा दिया जो 2024 तक है। फिर गूगल ने क्या किया, बार्ड लॉन्च किया। बार्ड क्या था, वेबसाइट से भी डेटा रीड कर रहा था लाइव। तो ये सारे का सारा काम generative ai के अंदर होता है। जो जीपीटी है ये बेसिकली शॉर्ट फॉर्म है जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफार्मर्स, ठीक है। तो अब हम इस पे बात करते हैं कि प्री ट्रेंड और ट्रांसफार्मर क्या होते हैं और बाकी चीज़ें क्या होती हैं। लेकिन उससे भी पहले आपके पास एप्लीकेशंस कौन-कौन सी, आप कर क्या सकते हैं। अगर आप गौर करें तो आपके पास बिंग इमेज क्रिएटर है एक, जिससे इमेजेस बना सकते हैं। आपके पास गूगल का जेमिनाई एक ऐसा न्यू टूल है जो बिल्कुल रिसेंटली लॉन्च हुआ है और इस टूल के थ्रू आप इमेजेस भी बना सकते हैं and you can enhance your productivity by many folds. Gemini ये रिसेंटली लॉन्च हुआ है। फिर गूगल का एक और, अ, मॉडल लॉन्च हुआ था ल्यूमियर, जो मैंने आपको रिसेंटली उस पर एक वीडियो भी बना के दी थी, which can actually edit the videos on time and, uh, temporal and spatial context के अंदर रहते हुए। देन आपको पता है सैमसंग का गैलेक्सी एस ट्वेंटी फोर रिसेंटली लॉन्च हुआ है अल्ट्रा के अंदर generative ai का यूज़ है, यानी कि गैलेक्सी AI के तौर पे उन्होंने मॉडल को मोबाइल के अंदर डाल दिया। आप कॉल कर रहे हैं, मैं अगर अभी urdu में बोल रहा हूँ तो, तो दूसरी साइड पे बंदा बैठा इंग्लिश में मुझे सुन सकता है by using the generative AI जो मोबाइल के अंदर है। तो generative ai की एप्लीकेशन इस वक्त दुनिया में बहुत ही आला किस्म का, वो एक hindi का लफ्ज़ है, घमासान कर रही हैं, मतलब ये है कि तबाही मचाई हुई है। अब हमने इस तबाही का पार्ट कैसे बनना है in, in, in a good sense, chat GPT वगैरह को यूज़ करके we can do what, we can actually generate art. Art को जनरेट कर सकते हैं आप। You can generate content, any kind of content. You can actually generate the synthetic data. Data को आप जनरेट कर सकते हैं क्योंकि दुनिया में काफ़ी हॉस्पिटल्स होते हैं जो आपको डेटा नहीं देते, तो what you can do, आप उनके डेटा पे मॉडल को ट्रेन करें, लेकिन डेटा ऑटोमेटिकली जनरेट होगा विच इज़ नोवल डेटा, ठीक है। Then you can generate text, you can create virtual assistant जो आपके साथ बात करते हैं, इसको बोलते हैं कन्वर्सेशनल, कन्वर्सेशनल ai, जिसके ऊपर बात करेंगे हम। Then personalised recommendation, chatbots, audio generation, video generation and much more. Believe me, अभी तक दुनिया नहीं जान पाई कि generative ai क्या-क्या और कर सकती है, और जैसे जैसे रिसर्च होती जा रही है लोग थ्री डी एनिमेशन तक इससे करने के लिए तैयार हो रहे हैं। टू डी एनिमेशन तो ऑलरेडी generative ai करके दे रही है। अगर आपको ब्लेंडर सॉफ्टवेयर का पता है, आप python से कोड लिखवाएं चैट जीपीटी के थ्रू, वो कोड आपको ले मिलता है, आप उठा के उसमें डालें, यू कैन एनिमेट एनीथिंग। और फिर पोज एस्टिमेशन generative ai के थ्रू हो रहा है। मैं ऐसे हाथ हिला रहा हूँ, मेरे हाथ कहाँ पे जा रहे हैं, इसी जगह पे मैं कोई एक कार्टून बैठा दूँ या मिकी माउस बैठा दूँ या whatever I, I can place here, आवाज़ मेरी होगी लेकिन जहाँ पे मैं बोल रहा हूँ, मैं हाथ कर रहा हूँ, वो कार्टून ऐसे ऐसे हाथ हिला रहा होगा। This is part of generative AI as well. लेकिन वो ज़ाहिर बात है उसके लिए आपको पहले ट्रेन करना होता है मॉडल को। अब generative ai को सीखना क्यों ज़रूरी है उसके ऊपर बात करते हैं। generative ai अगर आप सीखना चाहते हैं, इसको जेन AI भी बोलते हैं बाय द वे, तो आप बेसिकली उस, उन मॉडल्स की जिस्ट को कैप्चर कर लेंगे जिसके ऊपर पूरी दुनिया इस वक्त लगी हुई है, चैट जीपीटी। आप सोचें कि अगर आपको बैकबोन पता चल जाए कि चैट जीपीटी कैसे यूज़ होता है या चैट जीपीटी बना कैसे है, देन आपका यूज़ करना उस एक आम शख्स से डिफरेंट होगा जो सिर्फ उठता है और अपनी कन्वर्सेशन के थ्रू चैट जीपीटी को यूज़ कर रहा है। क्यों? क्योंकि आपको प्रॉम्प्ट्स का पता चल जाएगा, आपको पता चल जाएगा इसके पीछे वर्जन्स कौन-कौन से हैं, आपको पता चल जाएगा इसके जो, अ, कंपटीटर्स हैं वो कौन-कौन से हैं, आपको ये पता चल जाएगा इस वक्त का सबसे एक्यूरेट मॉडल कौन सा है इमेज जनरेशन के लिए, वीडियो जनरेशन किस तरीके से होती है। So generative AI can actually teach you in depth कि आपने इनको यूज़ कैसे करना है, ठीक है। तो अब चलते हैं अगले एक छोटे से लेक्चर की तरफ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन सी की टर्म्स हैं before jumping into generative AI जो आपके दिमाग में बैठी होनी चाहिए, which can help you to learn कि generative ai क्या होती है। Let's dive into it.